हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-01 पढ़ने वाले हैं, जिसके अंदर में हम बात करेंगे लेसन नंबर 90 की। और जो लेसन नंबर 90 का नाम है हमारे चीन। इस लेसन के अंदर में हम अगर हम खास बात क्या है उसके बारे में हम डिस्कस करें तो कुछ इन बिंदुओं पर हम पूरा डिस्कस करेंगे कि चीन की कृषि व्यवस्था किस प्रकार की थी, कृषि व्यवस्था के विकास से उनके समाज का विकास किस प्रकार से हुआ, नौकरशाही व्यवस्था और उनकी कार्यशैली किस प्रकार की थी, नौकरशाही व्यवस्था की भूमिका क्या किस प्रकार की रही समाज के अंदर में। अब देखो, एक राजा द्वारा जो भी अपने शासन का रेगुलेशन किया जाता है, रेगुलेट किया जाता है, तो उसमें नौकरशाही व्यवस्था का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले होता है। ठीक है, तो नौकरशाही व्यवस्था किस प्रकार का था, किस तरह से उनका चयन होता था, किस तरह से उसको रेगुलेट किया गया, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है चीन के अंदर में। साथ साथ में हम देखेंगे चीन के जो समाज है वो किस प्रकार का समाज रहा, ठीक है, समाज ने किस प्रकार से विकास किया। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक इस लेसन का रहेगा धर्म के ऊपर में कन्फ्यूशियसवाद का। ठीक है, कन्फ्यूशियसवाद का जो धर्म था, किस तरह से उनकी मेंटेलिटी क्या थी, थिंकिंग क्या थी, अप्रोच किस तरह से उनके रखे गए सामने कन्फ्यूशियसवाद का, उसके बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। साथ साथ में जो चीन की जो धार्मिक स्थिति थी, चाहे बौद्ध धर्म का ले लो, ठीक है, चाहे कन्फ्यूशियसवाद का ले लो, या फिर कोई दूसरे जो टॉपिक्स थे उससे रिलेटेड, वहाँ पे उसके बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। यहाँ पे हम देखेंगे धर्म और राजनीतिक व्यवस्था का प्रकार किस प्रकार से रहा चीन के अंदर में। और सबसे जो इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है, जो हमारा पहला टॉपिक के तौर पर देखें तो प्राचीन चीन और प्रारंभिक जो मध्यकालीन चीन के संबंध हैं, आपसी संबंध, उसके बारे में हम यहाँ पे डिस्कशन करेंगे, चर्चा करेंगे। और ये सारे मेन वैल्यूबल पॉइंट्स हैं इस पूरे लेसन की। दोस्तों मैं सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ आपको बताऊं तो अगर आपको इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो आप डायरेक्टली हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। The E Nub के नाम से हमारा टेलीग्राम ग्रुप है, जहां पर आपको इस लेसन की वीडियो की लिंक भी मिल जाएगी और ये पीडीएफ भी मिल जाएगा आपको। ठीक है, आपका अगर इस वीडियो के थ्रू पढ़ते हो तो आपका टाइम बचेगा थोड़ा सा, क्योंकि बुक से अगर आप पढ़ते हो डायरेक्टली या फिर सॉफ्ट कॉपी से पढ़ते हो तो यहाँ पर बहुत लेंथी है। ठीक है, टाइम ज़्यादा कंज्यूम होगा। इसमें जो मेन पॉइंट्स है वो डायरेक्टली उठाकर इसमें रखा गया है, आपके बुक से ही लिया गया है। ठीक है, तो इधर उधर भागने की जरूरत नहीं रहेगी आपको, directly easy time to save करके आप यहाँ पे स्टडी कर सकते हो। यहाँ पे वीडियो स्टार्ट करने से पहले सभी स्टूडेंट से एक अप्रोच रहेगा, रिक्वेस्ट रहेगा कि अगर तक अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लें। जो भी नए व्यूवर्स हैं वो भी सब्सक्राइब करें, साथ में हमारे चैनल को ज्वाइन भी कर सकते हो, जिससे आपको टाइम टू टाइम अपडेट मिलेगा और उसका बहुत सारा बेनिफिट भी आपको मिलेगा। यहाँ पे दोस्तों एक चीज़ और आपको बोलनी है, हमारा एक दूसरा चैनल है नब इन्फो करके, उसको भी आप जरूर सब्सक्राइब करें, जहां पर आपको IGNOU से related update time to time मिलती रहेंगी। चलिए हम अपना स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों मैं MHI-01 की बात करूँ तो MHI-01 के अंदर में हम पढ़ते क्या हैं, तो प्राचीन और मध्ययुगीन समाज के बारे में पढ़ते हैं, जहां पर एशियंट जो पूरा सोसाइटी था, मिडाइवल जो सोसाइटी था, उसके बारे में पढ़ते हैं कि वहाँ के समाज में किस तरह से विकास हुआ, किस तरह से लोगों का रहन सहन चीज़ें थी। तो धीरे धीरे हमने स्टार्टिंग से पढ़ा कि आदि मानव का चलन किस तरह से रहा, आदि मानव काल से धीरे धीरे खाना बदोश जिंदगी हमने व्यतीत किया, पशुपालन वाला देख लिया। अब हम चीनी समाज के ऊपर में आए कि चीन के अंदर में किस प्रकार की व्यवस्था थी। तो नॉर्मली चीनी राज्य का अगर हम अस्तित्व की बात करते हैं कि कब अस्तित्व में आया, तो 221 ईसा पूर्व के आसपास में माना जाता है कि वो अस्तित्व में आया। और सम, जो स्टार्टिंग में उनका देखा जाता है तो सामंती राज्य के तौर पर वो अस्तित्व में आए थे, ठीक है। जो वहाँ के शासक थे, किन नाम का शासक चीन के अंदर में आया था। उनकी प्रशासनिक इकाई के तौर पर, मतलब जो चीन को उसने प्रशासनिक इकाई के तौर पर विभाजित किया, ठीक है, पूरे चीन को उसने प्रशासनिक इकाई के तौर पर विभाजित करता चला गया। प्रशासनिक इकाई के तौर पर विभाजित करने के कारण क्या हुआ, उसको नौकरशाही व्यवस्था को लागू करना पड़ा, स्थापना करना पड़ा नौकरशाही व्यवस्था। नौकरशाही व्यवस्था होती क्या है, ठीक है, तो अगर नौकरशाही व्यवस्था को समझोगे तो नॉर्मली आप ये मान के चलो जो भी बड़े अधिकारी होते हैं, I S I P S जो अधिकारी होते हैं, जो भारत के अंदर में यूपीएससी क्लियर करने के बाद जाते हैं, ठीक है, तो उसको हम नौकरशाही व्यवस्था के तौर पर देखते हैं। जो मतलब सरकार ने कोई रूल बनाया तो उस रूल को जो लागू करवाता है, ठीक है, हर एक व्यक्ति तक, जनमानस तक उस रूल को पहुंचाता है, कोई भी नियम को पहुंचाता है, ठीक है, कोई भी योजना को पहुंचाता है, वो कौन होता है, तो एक नौकरशाही व्यवस्था के थ्रू पहुंचाया जाता है, ठीक है। तो अब देखो किन के द्वारा, जो राजा था किन था, सम्राट जो किन था, उसके द्वारा चीन को प्रशासनिक इकाइयों में विभाजित किया गया, जिसके बाद नौकरशाही व्यवस्था को लागू किया गया। और सब उसने किन ने क्या किया, खुद को सम्राट घोषित किया चीन का, ठीक है। सम्राट घोषित करने के बाद जो चीन का सम्राट होता है सबसे महत्वपूर्ण भूमिका के तौर पर उसको माना गया। अब देखो राजा को यहाँ पे स्वर्ग का पुत्र का दर्जा दिया गया, ठीक है, एक राजा को स्वर्ग के पुत्र के तौर पर कि वो राजा ही इज द किंग, और उसको स्वर्ग का पुत्र बोला गया। और राजा का जो शासन होता था, जो राजा होता था, उसे सर्वोच्च सत्ता का अधिकार दिया गया, सर्वोच्च पद दिया गया, ठीक है। और वो एक राजा एक राज्य का ही शासन नहीं करता था, जो सम्राट था एक साम्राज्य का ही शासन नहीं करता था, उसकी आसपास की जो सीमाएं थी, ठीक है, उसका भी वो मतलब अंतर्गत सम्मान पाता था, अपने पद के अंतर्गत वो सम्मान पाता था, उसका उस पर भी अधिकार होता था, ठीक है। आसपास की जो एरिया थी, आसपास की जो सीमांत राज्य थे, उस पर भी उसका अधिकार माना जाता था। अब देखो यहाँ पे एक जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनकर आते हैं आपके इस लेसन के अंदर में, अगर आप चीन वाले लेसन को पढ़ रहे हो, थोड़ा अच्छे से चाहते हो कि अच्छे से क्लियर करूँ, क्योंकि क्वेश्चंस कई बार घुमा फिरा के पूछा जाता है कि क्वेश्चंस क्या है, किस तरह से बन रहे हैं, और हम क्वेश्चंस को समझ नहीं पाते हैं। अगर आप चैप्टर को बहुत अच्छे से पढ़ रहे हो, चैप्टर आपको बहुत क्लियर है, ठीक है, बट अगर आपको क्वेश्चंस नहीं समझ में आ रहा है कि क्वेश्चंस किस तरह से बन रहे हैं, क्वेश्चंस में पूछा क्या जा रहा है, आपको चैप्टर भले क्लियर हो पर आप आंसर नहीं लिख पाओगे अच्छे से और नंबर नहीं मिलते हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या बनकर आता है, सबसे पहला जो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है नौकरशाही व्यवस्था के ऊपर रहता है कि चीन के अंदर में जो नौकरशाही व्यवस्था थी उसको बताइए, ठीक है। तो किस प्रकार से नौकरशाही व्यवस्था थी, उसका उपयोग किस तरह से किया गया राजा के द्वारा, उसके बारे में यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। देखिए दोस्तों, हम जब नौकरशाही व्यवस्था की बात करते हैं तो नौकरशाही व्यवस्था का क्या था कि नौकरशाही व्यवस्था शासन पर प्रत्यक्ष नियंत्रण था, मतलब जो पूरा जो रेगुलेशन किया जाता है एक राज्य का, किस तरह से राज्य चलेगा, एक सुचारू रूप से राज्य चलाने के लिए क्या होता है कि पुलिस की जरूरत है, नियम कानून की जरूरत है, एक संविधान की जरूरत है, लोगों की जरूरत है जो रेगुलेट करें इन चीज़ों को।
तो जो प्रत्यक्ष नियंत्रण होता है ना, डायरेक्ट पूरा कंट्रोल होता है, वो किसके हाथ में आ जाता है, नौकरशाही व्यवस्था के हाथ में आ जाता है कंट्रोल। अब देखो एक एग्जाम्पल यहाँ पे मैं आपको देना चाहूँगा। आपने पाकिस्तान के बारे में बहुत बार सुना होगा कि कोई भी आज तक जो प्राइम मिनिस्टर है ना, पीएम है, वो अपना पाँच साल का टर्म पूरा नहीं कर पाया। रीज़न क्या होता है कि जब भी वो टर्म पूरा करने जाता है तो कभी कोई तानाशाह आकर, कोई सेना का अधिकारी आकर पूरे पाकिस्तान पर कब्जा कर लेता है और उसको फिर अपने हिसाब से रेगुलेट करता है, ठीक है। तो अब वो जो पाकिस्तान का जो उच्च अधिकारी आकर, सेना का अधिकारी आकर या कोई उच्च अधिकारी आकर कब्जा कर रहा है, तो क्या है, उसके हाथ में प्रत्यक्ष तौर पर शासन है पूरा, ठीक है। भारत के अंदर में भी प्रत्यक्ष तौर पर शासन उसके हाथ में ही है, पर कंट्रोल जो मेन कंट्रोल है वो किसी और के हाथ में होता है, जिसके कारण से वो एक दूसरे से बंधे हुए हैं, वो नहीं कर पाते इस तरह की चीज़ें। जहां पर वो मेन कंट्रोल ढीला पड़ा, ठीक है, तो जो सेना अधिकारी है या फिर नौकरशाही व्यवस्था है वो अपने आप ही हावी हो जाएगा राज्य के ऊपर में, ये माना जाता है। अब देखो नौकरशाही व्यवस्था की नियुक्ति किस तरह से होती थी, तो परीक्षा के आधार पर नियुक्ति की जाती थी। नौकरशाही को कानून और नियमों के आधार पर काम करने दिया जाता था। नियुक्ति, पदोन्नति और स्थानांतरण, एक जगह से दूसरी जगह जो ट्रांसफर होते थे, चाहे प्रमोशन हो चाहे नियुक्ति की जाए, ये सभी एक नियम के आधार पर किए जाते थे। और इसमें यह भी देखा जाता था कि एक नौकरशाही, मतलब जो एक जो I S I P S अधिकारी है या फिर कोई सामान्य नागरिक है, उस पर जो दंड संहिता लागू हो वो एक समान लागू हो, सभी पे एक तरह का रूल रेगुलेशन लागू किया जाए, ये भी ध्यान रखा जाता था। ऐसा ना हो कि एक व्यक्ति आई ए एस अधिकारी है, यूपीएससी कर क्लियर कर रखा है, तो उसने कुछ मर्डर किया तो उसके ऊपर अलग तरह का कानून है, दूसरे पर अलग तरह का कानून है, इस चीज़ का भी ध्यान यहाँ पे रखा गया। चीन की अगर हम बात करें, यहाँ पे यूपीएससी को आप सीरियस लेकर मत चलिएगा, फॉर एग्जाम्पल मैं आपको यहाँ पे समझा रहा हूँ। अगले पॉइंट की ओर बढ़ते हैं। तो नौकरशाही प्रशासन के दो प्रमुख पद, मतलब प्रमुख नौकरशाही पदों जो होते थे उनके प्रमुख पदों पे नियुक्ति की जाती थी। किसके द्वारा? राजाओं के द्वारा, सम, राजा सम्राट के द्वारा नियुक्ति की जाती थी, ठीक है। नियुक्ति में कड़ी परीक्षा लिया जाता था, नियुक्ति के लिए कड़ी परीक्षा देने होते, एग्जाम्स देने होते थे, और साथ साथ में उन एग्जाम में कन्फ्यूशियस का ज्ञान होना बहुत ज़्यादा जरूरी था। अब कन्फ्यूशियस होता क्या है, जैसे आज के समय में भारत के अंदर में कई सारे धर्म है, बौद्ध धर्म, जैन धर्म, अलग अलग तरह के धर्म है, तो हर धर्म का अपना अपना एक फिलोसफी है, हर धर्म की अपनी अपनी एक आइडियोलॉजी है, ठीक है, अपने ग्रंथ है। जैसे आप हिंदू धर्म की बात करो तो भगवत गीता हो गया, रामायण हो गया, रामचरितमानस हो गया, ये धर्म के अपनी अपनी गीता है, मतलब इनके काव्य संहिता है, जो भी आप कह सकते हो इस तरह से। तो कन्फ्यूशियसवाद के ऊपर में कई सारे टिप्पणी की गई, कई सारे किताब लिखे गए, ग्रंथ लिखे गए, उनके जो आइडियोलॉजीज थी उसको पढ़ाया गया और उसके बेसिस पे भी एग्जाम लिया जाता था कि उस व्यक्ति को कन्फ्यूशियसवाद का कितना नॉलेज है, ये भी टेस्ट किया जाता था। उसके बाद ही नौकरशाही व्यवस्था के तौर पर आगे उसको नियुक्त किया जाता था। इसके अंदर में ये नहीं होता था कि जो व्यक्ति को यूपीएससी क्लियर करना है या कुछ अलग कंडीशन के साथ में वही व्यक्ति नौकरशाही व्यवस्था की परीक्षा दे सकता है। चीन के अंदर में सभी लोगों सभी लोग दे सकते हैं, कोई उसमें ये नहीं था, कंपलसरी नहीं था, गाइडलाइंस नहीं थे कि इसी को देना है, ठीक है। बिना कोई भेदभाव के परीक्षा देने का अधिकार मिलता था सभी को। ये हर वर्ष में मतलब हर तीन वर्ष में एक बार आयोजित की जाती थी।
सम्राट और नौकरशाहों के बीच में अक्सर खींचातानी जैसी व्यवस्था देखने के लिए मिलती है। खींचातानी व्यवस्था किसको लेकर होती है? हमेशा जब भी खींचातानी व्यवस्था चलती है तो पावर को लेकर होता है कि किसके पास पावर ज़्यादा है, पावर को लेकर हमेशा खींचातानी चलती है। ठीक है, अगर मान लो सम्राट ने कुल रूल रेगुलेशन पास किया, जो नौकरशाही व्यवस्था उसको सही तरह से लागू नहीं करना चाहते या उसको पसंद नहीं आया, तो उस तरह से खींचातानी व्यवस्था चलती है पावर को लेकर। और हमेशा पावर क्या रहता है कि सम्राट द्वारा ये सोचा जाता है कि मैं नौकरशाही व्यवस्था को कैसे नियंत्रण में रखूँ। ठीक है, नौकरशाही व्यवस्था भी सेम तरह से अप्रोच करती है, तो इनको लेकर खींचातानी आपस में चलता है। नौकरशाहों को जो शक्तिशाली बनने से रोकने के लिए अलग अलग तरह के कानूनों निर्माणों का कानूनों का निर्माण किया गया। ठीक है, अलग अलग तरीके से खींचातानी व्यवस्था को वहाँ पे लागू किया गया। खींचातानी व्यवस्था से मतलब ये है कि जैसे मान लो राजा को या सम्राट को ये लगने लगता है कि यार ये व्यक्ति बहुत ज़्यादा पावरफुल बन रहा है, ठीक है, तो उसको कहीं पे और पे ट्रांसफ़र कर देना, कहीं और पे स्थानांतरण कर देना, ठीक है। और इसके अंदर में ये देखोगे ना जो आगे किस तरह के रूल रेगुलेशंस बनाए गए, तो यहाँ पे पदाधिकारियों के लिए नियमों का निर्माण किया गया। जो भी पदाधिकारी हैं, जो भी I S I P S अधिकारी है, जो नौकरशाही है, ठीक है, उनके लिए कुछ नियम बनाए गए। किस तरह के नियम बनाए गए, तो वो अपने ज़िले में नौकरी नहीं कर सकते। मान लो मैं बिहार के पटना से बिलोंग करता हूँ, ठीक है, पटना से बिलोंग करता हूँ, तो मैं कभी भी अगर यूपीएससी क्लियर करता हूँ तो मैं वहाँ पर नौकरी मुझे नहीं मिलेगा, मुझे कहीं भी दे दें पर पटना में नहीं देंगे। तो सबसे पहले मेन चीज़ ये देखा गया। साथ साथ में एक मतलब एक मतलब एक तीन साल से अधिक मैं एक पद पे नहीं रह सकता कोई भी, मतलब तीन साल बाद मेरी प्रमोशन होगा, जो भी होगा, आगे मैं बढ़ूंगा, दूसरे रैंक पे जाऊंगा, दूसरे स्टेट में जाऊंगा, तो कम से कम तीन साल तक एक पद पे रह सकता हूँ, तीन साल से ज़्यादा एक पद पर नहीं रह सकता, ठीक है, ये भी यहाँ पे देखा गया। तो इस तरह के नियमों का निर्माण किया गया, ठीक है, जिससे जो पावर है, पावर ऑफ डिवीजन का जो मतलब एक एक के हाथ में पावर जो जाता है, ठीक है, पावर का जो जो बनता है दोनों के हाथ में पावर का जो बंटवारा होता है, सम्राट के हाथ में और नौकरशाहों के हाथ में, वो सही तरह से चल सके, सुचारू रूप से चल सके, जिसके कारण से इन नियमों का निर्माण भी किया गया। ठीक है, समझ में आता है। तो ये क्वेश्चंस बनकर आता है कि चीन के अंदर में नौकरशाही व्यवस्थाओं की भूमिका को समझाइए कि किस तरह की भूमिका रही नौकरशाही व्यवस्था की चीन के अंदर में, वो यहाँ पे पूछा जाता है। आगे हम बात करते हैं, आगे मैं बात करूँ तो यहाँ पे एक क्वेश्चन आता है कि चीन सम्राट के प्रमुख दायित्व। अब चीन के अंदर में जो राजा होता है उसका क्या दायित्व है, किस तरह से उसको रेगुलेट करता है, किस तरह से चीज़ों को चलाता है। तो हमने तो देख लिया राजा और नौकरशाही व्यवस्था के अंदर में किस तरह से खींचातानी चल रहा है, किस तरह से उसके पास अधिकार है, वो सारा हमने पढ़ लिया। ठीक है, यहाँ पे कुछ चीज़ें और आती हैं। तो राजनीतिक सामाजिक व्यवस्था को बनाए रखना राजा के अंदर में होता है। प्राकृतिक आपदा से जनता की रक्षा करना ये राजा के हाथ में होता है। सैनिक मामलों में सम्राट की महत्वपूर्ण भूमिका रहती है कि कोई भी मिलिट्री से जुड़ी हुई जो डिसीजंस होते हैं वो राजा ले सकता है डायरेक्टली। सभी अधिकारियों की नियुक्ति करना, किसको कहाँ पे अपॉइंट करना है, ये सारा राजा के हाथ में। और उन अधिकारियों पर नियंत्रण रखना ये भी राजा के हाथ में होता है। साम्राज्य का विस्तार करना, साम्राज्य की सीमा का विस्तार करना कि भैया हमें लड़ाई करके आगे बढ़ाना है सीमा को, तो उसको ये करना। बाहरी सीमा को नियंत्रित करना, किस तरह की जो सीमा है, बॉर्डर सीमा किस तरह का है उसको नियंत्रित करना, ये भी सम्राट के हाथ में होता है। सम्राट प्रत्यक्ष रूप से लगभग 18 प्रांतों तथा अपने नौकरशाही शासन का शासन करता है। जैसे जो भी प्रांत है राजा के, ठीक है, जैसे भारत है, भारत के अंदर में जितने भी सत्ताईस अट्ठाईस स्टेट्स हैं, केंद्र शासित प्रदेश हैं, सभी पर किसका अधिकार होता है? प्रधानमंत्री राष्ट्रपति का अधिकार होता है, और उसके आसपास के जो क्षेत्र है उस पर भी वो शासन करता है। तो उस तरीके से चीन के अंदर में उस समय अठारह प्रांत थे, उस पर नौकरशाही व्यवस्था के द्वारा शासन करना, ठीक है, उसके प्रत्यक्ष रूप से राज करना, ये देखा जाता था, ठीक है। राजा को स्वर्ग और पृथ्वी के मध्यस्थ माना जाता था, मिडिल मैन के तौर पे देखा जाता था, जो स्वर्ग और पृथ्वी पे बीच में खड़ा होता था किसी भी व्यक्ति के लिए। उसको वो ये मानता था कि स्वर्ग और पृथ्वी के बीच में राजा हमेशा खड़ा है। साथ साथ में ये भी देखा जाता था कि अगर भूकंप और प्राकृतिक आपदा जैसी कभी भी चीज़ें आती हैं राज्य के अंदर में, तो उसको अप, अपशगुन के तौर पे देखा जाता था कि ये गलत चीज़ें अपशगुन है, ठीक है। और अपशगुन के तौर पे ये भी देखा जाता था कि इसके पश्चात लोगों के मन में ये अनुमान लगाया जाता था कि जो सम्राट है, जो राजा है, वो अपने कर्तव्यों का पालन नहीं कर पा रहा सही से, निर्वहन नहीं कर पा रहा सही से, जो उसको दिया गया है किसके द्वारा, भगवान के द्वारा, स्वर्ग के द्वारा जो शासन उसको प्राप्त हुआ है वो नहीं कर पा रहा, जिसके कारण से भूकंप आया, जिसके कारण से प्राकृतिक आपदाएं आई, ठीक है। तो लोग क्या करते हैं, उसके लिए विद्रोह करने लगते हैं, विद्रोह करना शुरू कर देते हैं। अगर मान लो चोरी हुआ, कुछ डकैती हुआ, इस तरह की भी चीज़ें बढ़ने लगी, ठीक है, कोई भूकंप आया, प्राकृतिक आपदा आया, तो ये मान के चलने लगते हैं लोग कि ना अब देखो जो स्वर्ग से उसको ना मिला था अधिकार राज करने का, अब वहाँ पे ये चीज़ें खराब हो रही हैं, उसको स्वर्ग से राज करने का जो अधिकार है वो खत्म हो चुका है, राजा खो चुका है, जिसके कारण से राज्य के अंदर में इस तरह की दुखमरी आ रही है। यहाँ पे एक आपने लॉकडाउन के टाइम पे जब कोरोना वायरस इंडिया के अंदर में था और अपने पीक पे था, तो आपने कई बार लोगों के मुंह से सुना होगा कि हमारे कर्मों का फल है। सेम तरीके से जो ये मेंटेलिटी है ना, वो वहाँ पर भी वर्क करता था कि अगर उनके राज्य में कुछ किसी भी तरह का नेचर डिजास्टर आता है, ठीक है, तो वो लोग ये मान के चलते थे कि जो राजा है, उनका किंग है, वो अपना अधिकार खो चुका है राज करने का, जिसके कारण से भगवान उनको सजा दे रहे हैं, ठीक है, इस तरह से वो मान के चलते थे, ठीक है। राजनीतिक व्यवस्था को निरंकुश या तानाशाही भी कहा जा सकता है उस समय की व्यवस्था को जो राजा के द्वारा किया जाता था, ठीक है। तो इस तरीके से ये वाला यहाँ पे भी पॉइंट हमारा खत्म होता है दोस्तों। इसमें नॉर्मली आ जाता है कि जो चीन की जो राज्य व्यवस्था थी या सम्राट के द्वारा जो राजा की व्यवस्था थी उसको समझाइए किस प्रकार की व्यवस्था थी। या फिर डायरेक्टली क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि चीन की राजनीतिक व्यवस्था को निरंकुश या तानाशाही कहा जा सकता है या नहीं कहा जा सकता है, विवेचना कीजिए, ये भी क्वेश्चन आ जाता है। कई बार आपके असाइनमेंट में भी इस तरह के क्वेश्चन बनकर आते हैं जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। अगले टॉपिक और बढ़ते हैं। अगला टॉपिक हमारा आता है चीन का कृषक समाज। अब देखो कृषक समाज के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहता है किसी भी सोसाइटी के अंदर में। आज हम भारत के अंदर में सही खाना खा रहे हैं, अच्छे से जीवन व्यतीत कर रहे हैं, ठीक है, हमें जो मील चाहिए, हमें खाना चाहिए जो दो टाइम का, वो हमें मिल रहा है। किसके थ्रू मिल रहा है? तो ये नहीं कि हम कमाने जा रहे हैं तो हमें मिल रहा है, एक कृषक के द्वारा, एक जो फार्मर जो उपज कर रहा है उसके थ्रू हमारा पेट भर रहा है, ठीक है। हम कमा रहे सिर्फ पे कर रहे हैं उसको, हम सिर्फ इतने कैपेबल है कि हम सिर्फ पे कर सकते हैं, बाकी उप, उप, उपजा तो वो रहा है ना। तो ये चीज़ें हैं।
अब देखो चीन का कृषक समाज की मैं बात करूं तो चीन का जो समाज है मुख्यतः किसान समाज को माना जाएगा, कि मेन समाज के तौर पे किसानों को देखा गया, ठीक है। खेत जो जोतने वाले को खेतीहर कहा जाता था, ठीक है, और उनके पास स्वयं के भूमि होती थी, उस पर अपना अधिकार होता था, स्वयं वो अपने जमीनों के मालिक होते थे। वो राजा को कर देते थे, टैक्स राजा को पे करते थे। साथ साथ में उस समय के साथ में जो कर का बोझ था वो धीरे धीरे बढ़ता चला गया, टैक्स का बोझ बढ़ता चला गया, इंक्रीज होता चला गया। और कर का बोझ बढ़ने से क्या हुआ, जो खेत के जो साइज होते थे, खेत के खेत के जो आकार थे वो घटते चले गए, ठीक है, धीरे धीरे छोटे चले होते चले गए, खेत छोटे होते चले गए, उनके आकार छोटे चले गए, बढ़ते चले गए खेत का, ये इसके कारण से खेतों का आकार छोटा होता चला गया। किसान जो होते थे, अब देखो खेतों का आकार छोटा होता चला गया तो जो किसान रहे वो बड़े बड़े भूपतियों के यहाँ पे, जो बड़े बड़े जमींदार थे भूपतियों के यहाँ पे कश्तकार के तौर पर जॉब करने लगे, नौकरी करने लगे, मजदूरी करने के लिए मजबूर हो गए और वहां से उस तरह से चीज़ें चलती हैं। किसानों का शोषण बढ़ा। अब देखो एक किसान है जिसके पास बहुत बड़ी भूमि थी, बहुत बड़ी भूमि का टुकड़ा था। अब वो धीरे धीरे क्या हुआ, भूमि का टुकड़ा छोटा होता चला गया, छोटा होता चला गया, जिसके कारण सब उसके पास कर देने के लिए पैसे नहीं है, ठीक है, उसके पास अपना उपज नहीं है, ठीक है, तो अब वो क्या करेगा, किसी और के पास जाकर अपना काम करेगा, ठीक है। तो वो किसी और के पास कर रहा है, किसके पास करेगा, तो बड़े भूपतियों के पास करेगा। अगर बड़े भूपति के पास आप जाकर काम करोगे या किसी के पास भी करोगे तो एक समय ऐसा आएगा कि वो आपका शोषण करना शुरू कर देगा। तो किसानों का शोषण करना ज़्यादा शुरू हो जाता है, ठीक है। जो उपज का उनका आधा हिस्सा या फिर उससे अधिक हिस्सा ले लिया जाता था, ठीक है, टैक्स के रूप में राजा के द्वारा या फिर अलग अलग जो भूपति होते थे उनके द्वारा ही कर किया जाता था। केंद्रीय नियंत्रण, इन सब का मेन रीजन क्या देखा जाता है कि जो केंद्रीय नियंत्रण था वो धीरे धीरे कमजोर होने लगता है। जो पदाधिकारी थे, जितने भी पदाधिकारी थे वो शोषण को रोकने में असमर्थ थे, ठीक है। किसान खेती छोड़कर चोरी डकैती करने लगते हैं क्योंकि उसमें उसको अब लग रहा होता है कि चीज़ें सही नहीं है। आज के समय भारत के अंदर में भी यही स्थिति है कि किसान खेती बाड़ी छोड़कर अब शहरों के उधर आ रहे हैं जहाँ पे वो फैक्ट्री में जॉब कर रहे हैं या कुछ और कर रहे हैं। आपके घर के आसपास में भी बहुत सारे ऐसे लोग दिख जाएंगे जो अपने आप को फार्मर बोलते हैं, किसान बोलते हैं कि I am the son of farmer, ठीक है। तो वहाँ पे रीज़न क्या है कि वो सन ऑफ फार्मर तो है पर वो फार्मिंग नहीं जानते। मेरे पापा हैं जो किसान कर, खेती करते थे किसी टाइम पे, बट इस समय हमें नहीं पता कि क्या चीज़ें किस तरह से होती हैं। तो क्या है कि वो धीरे धीरे हम छोड़कर दूसरी तरफ शिफ्ट होते जा रहे हैं। तो सेम चीज़ यहाँ पर भी देखने के लिए मिलता है। ग्यारहवीं शताब्दी के अंदर में, ग्यारहवीं से तेरहवीं शताब्दी के आसपास में देखोगे तो चीन के जो कृषि व्यवस्था था उसके अंदर में परिवर्तन आता है। यहाँ से परिवर्तन किस प्रकार का आता है, तो तकनीकी तौर पे परिवर्तन और नई नई तरह चीज़ों का आगमन हो जाता है। तो परिवर्तन क्या था, तो आंतरिक और विदेशी व्यापार बढ़ने लगता है, ठीक है। चीन के अंदर में आंतरिक और विदेशी व्यापार बढ़ने लगता है, वाणिज्यिक उपकरणों का विकास होता है, कागजी मुद्रा का प्रचलन बढ़ जाता है, बड़े व्यापारी और घरानों का उदय होता है, ठीक है, शहरों और नगरों का तेजी से वृद्धि होना शुरू होता है, साक्षरता, जो पढ़े लिखे थे उनकी तेजी से विकास होती है, शहरी संस्कृति का विकास होता है। चीनी समाज में व्यक्ति के अपेक्षा परिवार या कुल को चीनी समाज का आधार माने जाने लगा। एक व्यक्ति को छोड़कर पूरा परिवार और फैमिली को चीनी समाज का आधार माना गया, ये यहाँ पे ये देखा जाता है। चीनी जो समाज का जो रुख था वो पितृसत्तात्मक होने लगता है। चीनी समाज कृषि समाज के तौर पर बढ़ने लगता है। लोगों के घर काफ़ी बड़े होते थे, ठीक है। अब धीरे धीरे घर क्या थे, घरों के आकार बढ़ते होते चले गए, ठीक है। परिवारों का जो आइडियोलॉजी था वो संयुक्त परिवार, ठीक है, ज्वाइंट फैमिली का बनता चला जाता है और पूरा परिवार एक छत के नीचे रहता था, संपूर्ण परिवार एक छत के नीचे ही रहता था। इसका यहाँ पे आइडियोलॉजी हमें देखने के लिए मिलता है। साथ साथ में मुखिया और घर का जो मुखिया होता था और उसका जो बेटा होता था, बेटे का परिवार, जैसे मेरे पापा उनकी वाइफ मतलब मेरी मम्मी और मैं और मेरी वाइफ एक ही घर के नीचे रह रहे हैं, सब हैप्पीली रह रहे हैं, तो इस तरह की आइडियोलॉजी भी वहाँ पे देखी गई, जिसको हम ज्वाइंट फैमिली के तौर पे हम कहते हैं, ठीक है। संयुक्त परिवार के संयुक्त परिवार से हमें मिलता क्या, समझ में क्या आता है कि संयुक्त परिवार है क्या, वहाँ पे चीन के अंदर में उसकी जरूरत क्या पड़ी, तो उसको ये भी पता चलता है कि धार्मिक प्रथाओं का अलग अलग महत्व था, ठीक है। आज के समय में क्या होता है कि हम अलग अलग होकर रह रहे हैं, शादी हुई अलग जाके रहने लगे, पर नॉर्मली अगर आप देखोगे जो प्राइम फोकस होता है स्टार्टिंग से अगर आप स्टडी करोगे इंडियन कल्चर को भी, तो वहाँ पे ये देखा जाता था जॉइंट फैमिली का एक अलग इंपॉर्टेंस होता था। उसके जो वहाँ पे जॉइंट फैमिली में जो बच्चे भी होते हैं उनकी जो जो लेगेसी देखोगे ना संस्कार के अलग अलग चीज़ों के, तो वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस होती है। आप कंपेयर करोगे ना, जो एक ऐसी सिंगल फैमिली रह रही है कहीं पे अलग जाके रह रहा है, ठीक है, शहर के अंदर में, और एक जॉइंट फैमिली जो गांव में रह रही है, दोनों की जो लेगेसी होती है ना, लेगेसी किस चीज़ की, उसकी डॉक्टराइन की, ठीक है, जो उसके जो कल्चर है, जो संस्कार है, उसकी देखोगे लेगेसी ना, तो दोनों में बहुत डिफरेंसेस देखने के लिए मिलती है। तो यहाँ पे जॉइंट फैमिली को, संयुक्त परिवार को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस दिया गया, ठीक है। अब देखो इसमें क्वेश्चन क्या बनकर आता है, अगर इस वाले टॉपिक को मैं थोड़ा सा आपको डिटेल में बताऊँ तो क्वेश्चन ये बनकर आता है कि चीन का कृषक समाज को समझाइए, चीन का कृषक समाज किस प्रकार का था, ठीक है, किस तरह से कृषक समाज आगे बढ़ा, इसके बारे में यहाँ पे बात की जाती है, ठीक है। तो ये चीन चीन का कृषक समाज के बारे में हम यहाँ पे बात करते हैं, जिसके अंदर मैंने सारे पॉइंट्स बताए कि राजा द्वारा कर लिया जाता था, किस तरह से कर बढ़ा, ठीक है, तो ये चीज़ें रहती है, ठीक है। तो यहाँ पे यहाँ पे आप ये कर सकते हो। और लास्ट यहाँ पे जो वर्ड रहता है, आप जो हमारा टॉपिक रहता है कन्फ्यूशियसवाद का रहता है। अब कन्फ्यूशियसवाद है क्या, ठीक है, तो एक तरह से ये मान लो एक तरह से ये धर्म है, ठीक है, एक तरह से रिलीजन है, इस तरह से मानकर चल सकते हो। इसके अंदर में है क्या, ये सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके इस पूरे वीडियो का। एक तो आपका सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है, तीनों जो मैंने बताया ना, मतलब तीन जो टॉपिक हैं आपके, चाहे आप नौकरशाही व्यवस्था ले लो, ठीक है, चाहे कन्फ्यूशियसवाद ले लो, चाहे आप किसान वाले ले लो, तीनों टॉपिक इंपॉर्टेंट है, most important topic of the video कह सकते हो, चैप्टर कह सकते हो। और यहाँ पे वाला चैप्टर इस टॉपिक के बाद खत्म हो जाता है हमारा। अब देखो कन्फ्यूशियसवाद के बारे में पढ़ते हैं। कन्फ्यूशियसवाद के अंदर में चीनी परिवार के ऊपर में जो चीनी परिवार था उसके ऊपर गहरा आस्था रहता है चीनी परिवारों का उसके ऊपर में। रीज़न ये रहा कि जो भी उनकी प्राइमरी एग्जाम्स लिए जाते थे, चाहे आपके नौकरशाही व्यवस्था का हो, उसके अंदर में भी टॉपिक कन्फ्यूशियसवाद का डाला गया, ठीक है, उसके ऊपर में क्वेश्चंस पूछा जाता था, सभी लोग अनिवार्य रूप से उसका एग्जाम दे सकते थे। उसके ऊपर में कोई भी बाउंडेशंस नहीं होता था कि कन्फ्यूशियसवाद का एग्जाम ये व्यक्ति दे सकता है और ये व्यक्ति नहीं दे सकता है। तो उसके कारण से भी ये देखा जाता है कि चीनी परिवार के अंदर में बहुत गहरा आस्था देखी जाती है कन्फ्यूशियसवाद के ऊपर में। इस धर्म में ईश्वर के अस्तित्व मृत्यु के बाद जीवन पर कोई भी पर्सन और विचार नहीं किया गया कि भैया भगवान है या नहीं है, ठीक है, मृत्यु के बाद जीवन मिलेगा या नहीं मिलेगा, ठीक है। भारत के अंदर में बहुत सारे भगवान और बहुत सारे बाबा मिल जाएंगे आपको, ठीक है, जो इन दो क्वेश्चंस के ऊपर में ही, ठीक है, कि मृत्यु के बाद जीवन है और ईश्वर है या नहीं है, ईश्वर आ, आ, मतलब ईश्वर का अस्तित्व है या नहीं है, इन दो टॉपिक के ऊपर में ना उनके लाखों करोड़ों फॉलोअर्स हैं और आप क्या हम कल्पना नहीं कर सकते कितने बड़े फैन फॉलोइंग्स हैं उनकी इन दो टॉपिक्स के ऊपर में। और जो व्यक्ति इन चीज़ों को समझ गया फिर वो तो परे है चीज़ों से, ठीक है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं, तो ये नॉर्मली कन्फ्यूशियस बात के अंदर में इस चीज़ का जिक्र किया गया कि वो ईश्वर के ऊपर में कोई प्रश्न नहीं करता कि ईश्वर है या नहीं है, उसके अस्तित्व के ऊपर में कोई प्रश्न नहीं करता, मृत्यु के बाद जीवन है या नहीं है उसके ऊपर में कभी विचार करने की बात ही नहीं की गई है कि ये चीज़ें हैं या नहीं है, उसको फॉरवर्ड करो, जो चीज़ें हैं सोसाइटी के अंदर में उसको जियो, इसके ऊपर में कहा गया। चीनी लोग, जो चीनी लोग थे वो अलौकिक और अदृश्य शक्तियों में भी विश्वास रखते थे, ठीक है, भूत प्रेत कह सकते हो, अलौकिक और अदृश्य शक्तियों में भी वो विश्वास रखते थे। चीन में कन्फ्यूशियसवाद का जो उदय देखोगे वो छठी शताब्दी ईसा पूर्व में जन्मे दार्शनिक कन्फ्यूशियस के कारण से देखा जाता है, इनके उपदेशों को ही कन्फ्यूशियसवाद के तौर पे जाना गया, ठीक है। और इसका रीजन क्या रहता है, कन्फ्यूशियसवाद का रीजन क्या देखा जाता है कि चारों ओर अशांति फैली हुई थी, जिसके कारण से कन्फ्यूशियसवाद की जरूरत पड़ी। सामाजिक और राजनीतिक जो संस्थाएं थी वो टूट रही थी, बिखर रही थी, उसके कारण से कन्फ्यूशियसवाद की जरूरत पड़ी। इस माहौल में कन्फ्यूशियस ने इस अवस्था से मुक्ति दिलाने के लिए जो समाज की स्ट्रक्चर था, जिस तरह से समाज के अंदर में अशांति फैल रही थी, जो संस्थाएं थी वो टूट रही थी, बिखरी हुई थी, उसके कारण से लोगों के जो व्यवस्था और नैतिक मूल्यों को पुनः स्थापित करने के लिए, उस पर जोर देने के लिए कन्फ्यूशियस कन्फ्यूशियस द्वारा कन्फ्यूशियसवाद के उपनिषदों को, दार्शनिकों का, उपदेशों का वहां पे लोगों के सामने रखा गया। और मेन रीजन क्या कहा गया कि बच्चों में नैतिक पुरुष का निर्माण करके ही उद्देश्यों की प्राप्ति की जा सकती है। देखो, एक ये भी चीज़ कहा जाता है कि अगर आपको कल संवारना है ना, आपको अपना कल को अच्छा बनाना है, भारत के कल को अच्छा बनाना है ना, तो आज के जो हमारे बच्चे हैं उनको हमें अच्छे बनाने पड़ेंगे। पर आज के जो बच्चे हैं वो फ्री फायर तक सीमित है, तो आप you can't imagine कि उनका कल कितना अच्छा होने वाला है, या वो उस बेसिस पे बाकियों का कल कितना अच्छा होने वाला है, ठीक है। जब तक वो फ्री फायर को छोड़कर किसी और चीज़ को नहीं पकड़ेंगे ना, तो वो तो अच्छा होने वाला नहीं है। तो यहाँ पे कन्फ्यूशियसवाद के अंदर में भी इसका जिक्र किया गया कि अगर आपको कल को सुधारना है, ठीक है, बच्चों में नैतिक नैतिक पुरुष, नैतिक पुरुष कौन होता है, एक आइडल पुरुष, ठीक है, जिसकी हम बात करते हैं कि एक आइडल पुरुष ऐसा है, ठीक है, कि आइडल सोसाइटी ऐसी है। नैतिक पुरुष की जब हम बात करते हैं ना कि नैतिक नैतिक पुरुष ऐसा हो सकता है, नैतिक व्यक्ति ऐसा हो सकता है, नैतिक व्यक्ति का निर्माण करने की बात करते हैं, उद्देश्यों की प्राप्ति करने की बात करते हैं, तो तभी हो सकता है कि जब एक बच्चे को नैतिक पुरुष के रूप में बदला जाए, ठीक है, उसको सुधारा जाए। यहाँ पे ये भी कहा गया। यदि कामकाजी सही व्यक्ति के हाथ में हो, यहाँ पे ये भी बोला गया कि अगर हम तरक्की कैसे कर सकते हैं भैया, तो जो भी कामकाज है वो सही व्यक्ति के हाथ में होगा, ठीक है, समाज के अंदर में शांति और सद्भावना तभी लौट सकेगी। अगर आप किसी टेररिस्ट के हाथ में शासन दे दोगे तो क्या लगता है वो भारत के अंदर में या किसी भी कंट्री के अंदर में शांति स्थापित कर पाएगा? इम्पॉसिबल है, कभी नहीं हो सकता, ठीक है। तो वो व्यक्ति ही स्थापित कर सकता है जो सही है, ठीक है। उपदेशों द्वारा चीनी व्यापारियों को सकारात्मक और सक्रिय रूप से सक्रिय रूप मिला कि जिससे वो आगे बढ़ सके। शिक्षा और सार्वजनिक सेवा पर बल दिया गया कन्फ्यूशियसवाद के अंदर में। व्यक्ति के सामाजिक उत्तरदायित्व को बल मिला, ठीक है। कन्फ्यूशियसवाद के अलावा चीनी समाज में ताओ, ठीक है, अब ये देखो ताओ क्या है, ताओ और बौद्ध धर्म का अस्तित्व भी देखने के लिए मिलता है। देखो चीन के अंदर में कई तरह के धर्म रहे, पर मेनली अगर धर्मों को स्टडी करोगे तो कन्फ्यूशियसवाद आ जाता है उनका, ठीक है। ये तरह एक तरह से पॉलिटिकल एजेंडा के तौर पर कन्फ्यूशियसवाद चलता है। ताओ के धर्म आते हैं यहाँ पर, ठीक है, ताओ, और उसके बाद आता है बौद्ध धर्म जो भारत से चीन के अंदर में गया था। ताओ के धर्म की बात करोगे तो कन्फ्यूशियसवाद से मतलब दोनों का जो टाइमिंग है ना एक ही समय पर उभरता है चीन के अंदर में। पर ताओ के धर्म के जो संस्थापक थे लाओ जी थे, ठीक है। ताओ धर्म के संस्थापक कौन थे? तो लाओ जी थे। थोड़ा सा अजीब सा लगता है नाम, बट एडजस्ट कर लेना, यही नाम था उनका। ताओ धर्म के संस्थापक लाओ जी। कन्फ्यूशियसवाद और ताओ धर्म में थोड़ा सा अंतर भी देखने के लिए मिलता है। ताओ धर्म का जो सामाजिक और राज्य नैतिक मूल्यों से कोई लेना देना नहीं था, ठीक है। समाज के अंदर में क्या चल रहा है, सामाजिक स्थिति किस प्रकार का है, राजनीतिक स्थिति किस प्रकार का है, नैतिक मूल्य राज्य का क्या होना चाहिए, उससे उसका कोई लेना देना नहीं था, उसके ऊपर वो बात नहीं करता था, ठीक है। बल्कि प्राकृतिक असहजता, जीवन के प्रति आनंद, इसका दृष्टिकोण था कि हम किस तरह से प्राकृतिक जो प्राकृतिक में जो असहजता है उसको हम कैसे कर सकते हैं, जीवन के प्रति आनंद हम कैसे स्थापित कर सकते हैं, इसके ऊपर में ताओ धर्म के अंदर में बोला गया, इसके ऊपर बोल बताया गया। सेम चीज आप देखोगे बौद्ध धर्म के बारे में, तो बौद्ध धर्म क्या था, भारत से चीन के अंदर में गया। पहली शताब्दी के आसपास में भारत से बौद्ध धर्म चीन में आया और धीरे धीरे फैलता चला गया पूरे चीन के अंदर में। चीन में बौद्ध धर्म जो, जो बौद्ध धर्म का जो फैलाव हुआ वो देखा जाता है महायान जो शाखा थी, चीन महायान, हीनयान, महायान, आपने दो चीजें पढ़ी होंगी बौद्ध धर्म के अंदर में, तो महायान शाखा द्वारा उसका प्रभाव सबसे ज्यादा देखने के लिए मिलता है। चलो यहाँ पे क्वेश्चन ऑफ द वीडियो में पुट करना चाहूंगा कि महायान होता क्या है, बौद्ध धर्म के अंदर में जो महायान वर्ड है उसका मतलब क्या होता है। देखते हैं कितने स्टूडेंट्स को पता है महायान वर्ड का मतलब, जिनको भी पता है कमेंट करके बताएं, देखते हैं कितने लोगों को पता है। यहाँ पे जो लास्ट पॉइंट रहता है कि जिसने संसार में व्याप्त दुख की प्रकृति और एक ठोस दार्शनिक उदाहरण प्रस्तुत किया। अब देखो बौद्ध धर्म के अंदर मतलब देखो चीन के अंदर में तीन धर्म हुए, कन्फ्यूशियसवाद, ठीक है, उसके बाद ताओ का धर्म आया जिसको किसके द्वारा लाया गया था, लाओ जी के द्वारा लाया गया था ताओ का धर्म, ठीक है। और उसके बाद आता है बौद्ध धर्म। बौद्ध धर्म गौतम बुद्ध द्वारा यहाँ पे स्थापित किया गया और चीन के अंदर में फैलाया गया, ठीक है, जिसका मेन मोटिव क्या था कि जो संसार के अंदर में दुख जो है उसको खत्म करना, ठीक है, एक दार्शनिक उदाहरण के तौर पर उसको अपनाना और उसको खत्म करना, यहाँ पे ये चीज़ें मानी जाती हैं। तो दोस्तों यहाँ पे ये वाला वीडियो खत्म होता है, ये पूरा लेसन जो आपका चीन वाला था, ठीक है, ये खत्म हो गया। एक वीडियो के एंड में रिक्वेस्ट यही करूँगा कि अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लग रही है, ठीक है, तो लाइक से सब्सक्राइब जरूर करें। कोई भी सजेशन हो हमारे लिए वीडियो के लिए कि हाँ यहाँ पे चीज़ें हैं इंप्रूव करने के लिए, कोई चीज़ें गलत अगर मैंने बोली हैं या फिर कुछ और आपके माइंड में आइडिया है कि यहाँ पे ये चीज़ें इस तरह से इंप्रूव हो सकती हैं, तो you can suggest me on every social media platform.
ठीक है, किसी भी प्लेटफॉर्म पे जाओ, वहाँ पे जाके आप मुझे सजेशन दे सकते हो, ठीक है। The E nub की आईडी सभी जगह अवेलेबल है। साथ साथ मैं रिक्वेस्ट यही करूँगा कि हमारे दूसरा चैनल जो हैगा The E Nub - Info, ठीक है, नब इन्फो के नाम से, उसको भी ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिससे आपको टाइम टू टाइम अपडेट मिलती रहे IGNOU से रिलेटेड, आपके एग्जाम से रिलेटेड आपको उस चैनल पे सारी अपडेट टाइम टू टाइम मिलती रहेगी। और इस चैनल को भी सब्सक्राइब करके रखे, करके रखें, क्योंकि यहाँ पर एमए से जुड़े जितने भी अपडेट हैं, आपके क्लासेस हैं, वो सारा यहाँ पर मिलने वाला है। तो friends, thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best. और आपका जो टाइम है बहुत ज़्यादा कीमती है, तो सही तरीके से यूज़ कीजिए, ठीक है। जो भी वीडियोज़ हैं बहुत कीमती है, अगर आप इसको पेड क्लासेस में लोगे तो बहुत ज़्यादा कीमती है, ठीक है। आपको फ्री में मिल रहा है तो उसकी वैल्यू कीजिए। तो यहाँ पे हम वीडियो को एंड करते हैं। Bye bye, take care, all the best.